हे गाईज दिस इस दिक्षा जूही वेलकम डू माई चैनल इजी टू लर्न गाईज आज की स्यूडियो में हम MSC थर्ड सेमिस्टर के सब्जक्ट जुलोजी के फुल स्लेबस के बारे में बात करेंगे तो चली गाईज स्टार्ट करते हैं गाईज MSC के थर्ड सेमिस्टर में भी टोटल चार पेपर होते हैं और चारों ही पेपर हंड़िड हंड़िड मार्क्स के होते हैं जिसमें पेपर फर्स्ट है कॉर डेटा पेपर सेकेंड है एनिमल डेवलपमेंट और मॉर्फोजिनेसिस पेपर थर्ड है बायो टेकनोलोजी और गाईज जो पेपर 4 होता है में जिसमें पहला है फिस्री बाउजी पिजिएौलोजी अंड तो से डेवलपमेंट और दूसरा है एंटोमोलोजी, इंसेक्ट मॉर्फोलोजी, फिजियोलोजी और तीसरा है सेल बालोजी, साइटोलोजिकल टेकनीक्स यह चारो ही पेपर हंडेड हंडेड मार्क्स के होते हैं और फूर्थ पेपर में एक आपको चूज करना रहेगा आप उसमें से जो भी चूज करना चाहिए इन तीनों में से वो आप चूज कर सकते हैं और एडिसनल रूप से गाईज हंडेड मार्क्स का प्रैक्टिकल भी होता है तो चलिए गाईज पेपर फरस्ट देख लेते हैं कि पेपर फरस्ट में क्या-क्या है पेपर फरस्ट कॉर्डेटा गाईज पेपर फरस्ट जो है वो चार यूनिट्स में डिवाइडेड है जिसमें यूनिट फरस्ट में हमें पढ़ाई करनी है और जिन ओफ कॉर्डेट्स इंटर रिलेसंसिप ओफ ऑस्ट्रेकोडर्म और प्लैकोडर्म चलिए देखते हैं यूनिट सेकेंड में क्या पढ़ना है तो इसमें हमें पढ़ाई करनी है जनरल ओर्गनाईजेशन और एफिंटीज ओफ होलो सिफैली क्रोस ओप तरजी और डैपनाई और जिन ओफ पेयर्ड फिंस इन टेलेस्ट्स तो चलिए देखते हैं यूनिट थर्ड में क्या पढ़ाई करनी है ओर्जिन ओफ टेट्रापोडा नियोटिनी इन एमफीबिया ओर्जिन और इवोल्यूसन ओफ रेप्टाइल्स बर्ड्स और मैमल्स रिनैकोप सिफैलिया तो चलिए देखते हैं यूनिट फोर्थ में क्या पढ़ना है एरोडाइनमिक्स इन बर्ड्स बर्ड्स आर ग्लोरिफाइड रेप्टाइल्स एडॉप्ट्यू रेडियेशन इन यूथेरिया ओर्जिन एंड इवोल्यूसन ओफ मैन नीचे कुछ सजेस्टेट बुक्स दी हुई है यह साई बेस्ट बुक्स हैं आप इनमें से कोई भी बाई करना चाहते हैं तो आप बुक इस्टॉल से ले सकते हैं नेक्स्ट गाईज अब हम देखते हैं पेपर सेकेंड जो की है इनिमल डिवलपमेंट एंड मॉर्फो जिनेसिस यह पेपर भी गाईज चार यूनिट्स में डिवाइड़ है जिसमें हमें यूनिट फर्स्ट में पढ़ाई करनी है गैमीट्स, स्ट्रक्चर एंड फॉर्मेशन फर्टिलाइजेशन प्री एंड पोस्ट फर्टिलाइजेशन इवेंट्स, बायोकेमिस्ट्री फर्टिलाइजेशन नेजर ओफ एक्स और दियर क्लिवेज गैस्ट्रूलेशन, ओर्गैनोजनेसिस ओफ वर्टिब्रेट ब्रेन, आई एंड हर्ट तो चलिए देखते ही उनिट सेकेंड में क्या पढ़ना है इवलिउसन ओफ वीवी पैरिटी इन मैमल्स, सेलूलर और बायोकेमिकल इवेंट्स इन मेटामॉर्फोसिस ओफ इंसेक्ट्स और एंफिवियंस, कॉजज़ ओफ फेटल डिफॉर्माइट्स नेक्स्ट है यूनिट थर्ड, तो यूनिट थर्ड में हमें पढ़ना है गाईज इन मेटामॉर्स फेक्ट की ओफॉर्मार्पियंस, सेल्डिम्च अन ऍनेफॉर्णी इन में डिफिय्यं ौ county एंफ एंसेक्ट्स और घ्न माँज़ गोन सेंट्र नेफॉर्स एंसब्स Systems, Aging and Cellular Death, Transgenic Animals and Knockouts, Unique Properties of Stem Cells, Embryonic Stem Cells, Adult Stem Cells, Umbilical Cord Stem Cells, Similarities and Differences between Embryonic and Adult Stem Cells, Properties of Stem Cells, Pluripotency, Totipotency. गैस नीचे कुछ Suggested Books दी हुई हैं, जो की Best Books हैं, अगर आप चाहें तो इसका स्क्रीन सॉट ले सकते हैं और Book Store से Buy कर सकते हैं. नेक्स गैस अब हम बात करेंगे Paper 3 के बारे में, जो की है Biotechnology and Molecular Biology. गैस ये Paper भी 4 Units में divided हैं, जिसमें Unit 1 में हमें प्रहाई करनी हैं. एक्रेमिन नेचनलोजी इंट्जूरी, त्रॉड़क्शन, रिस्टिक्शन, इनूनुक्लिए और अप्लिएज और जूज़िएं अब्लिकास, और जूस्पलिक जूज में जूज जूज, प्रॉड़क्शन, अजूज़ प्रॉच्वेश झाहें, जूज़ इनूज, आप् नेक्स्ट गाइज अब देखते ही यूनिट सेकेंट में हमें क्या पढ़ना है। नेक्स्ट गाइज अब देखते ही यूनिट सेकेंट में हमें पढ़ाई करनी है। नेक्स्ट गाइज पढ़ना है। तो चलिए देखते हैं उनिट 4 में हमें क्या पढ़ना है organization of eukaryotic genes, globin gene, IgG, RDNA, histone gene, genetic code, protein synthesis, translation, MRNA processing and organization of interrupted genes, ribonucleoprotein, organelle genomes, structure and life cycle of bacterial phase T2 or T4 virulent and temperate phases, phase mutant and dear importance, RNA phases, tumor viruses and dear life cycle, retrovirus, topoisomerase, gyrase, methylase, nuclease, molecular velocity of cancer, oncogenes, chemical carcinogenesis, genetic and metabolic disorder, principles of methods of gene targeting gene silencing. नीचे guys को suggested books दी हुई हैं, आप इन्हीं screenshot ले लीजिए, जो best book लगे उन्हें आप buy कर लीजिए. next guys अब हम paper 4 के बारे में बात करेंगे, guys जैसे कि मैंने पहला ही बताया था कि paper 4 तीन parts में divided है, उसमें से आपको एक ही choose करना है, तो आपने जो भी choose किया है guys, सिर्फ उसे ही सुनिएगा, बाकी मैं पूरे ही इस levels को cover करूँगी. तो paper 4 का पहला part है, fishery biology, morphology, physiology and development of fishes. guys ये part 4 यूनिट में divided है, जिसमें पहला यूनिट है, morphology, structure and functions of ear, ear, bladder, connection and vivares, apartes, endocrine glands, hypophysis, thyroid, adrenal, ultimo, bronchial body, corpuscles, ortho, estenius and urophysis. तो चलिए देखते हैं unit second, different types of caudal fins, specialized organs in fishes, electric organs, sound producing organs, light producing organs, poison glands, nervous system and sense organs. तो चलिए unit third में देखते हैं, हमें क्या पढ़ना है, physiology, physiology of digestion, respiration, osmoregulation, excretion and reproduction. यूनिट four में हमें पढ़ाई करनी है, development, gastrulation, new relation, organ formation, larval development, metamorphosis. तो गाईज, इसके बारे में भी कुछ suggested books नीचे दी हुई हैं, तो चलिए next हम बात करते हैं, paper four के second part के बारे में. जो की है, entomology, insect morphology, physiology and development. यह paper भी चार units में divided है, जिसमें हमें unit first में पढ़ाई करनी है. the integumentary system, histology of the integument's physical properties and chemical compositions of cuticles, sclerotization, chloration and malting. morphology of the head, tentorium, antenna and mouth parts and deer modification, thorax, targets, legs and deer modifications, wing structure and venison, deer modifications, couplings, mechanism and abdomen, pre-genetical abdominal appendages, external genitalia. तो चलिए देखते हैं, unit second में हमें क्या पढ़ना है. nervous system, the nervous central, visceral and peripheral nervous system, sensory mechanism, mechanoreceptors, tangoreception, proprioception, sound preception, chemoreception, thermoreception, hygroreception and photoreception. compound eyes, image formation, stamina, bio-luminization and sound production. तो चलिए उनी थर्ड में देखते हमें क्या पढ़ना है. elementary system, nutrition, feeding, behavior, morphology of the gut and physiology of digestion and absorption, circulatory system, dorsal, vessel, accessory, pulsating structures, sciences and diaforms, mechanism of circulation, composition and function of hemolymph, respiratory system, structure of trachea, tracheoles, air sacs, spirals, physiology of respiration, respiratory adaptation of aqua and parasitic insects. next guys, अब हम देखते हैं, unit 4 में हमें क्या पढ़ना है. excretory system, physiology of excretion, nitroseness, excretion, salt and water balance, reproductive system, male and female reproductive system, development, post embryonic development, metamorphosis, types of larvae and pupae, exocrine glands, structure and function, pheromones, endocrine glands, structure and function of non-neural, neural and peptide hormones, regulation of general body function and metabolic activities, molting, polymorphism and diapause. guys, नीचे कुछ suggested books दी हुई हैं, आप इन में से जो भी बाई करना चाहें, वो आप book install से बाई कर लीजिएगा. next guys, अब हम paper 4 के part, 3rd के बारे में बात करेंगे, जो की है, cell biology and cytological techniques. ये भी guys, 4 units में divided है, तो चलिए देखते हैं, unit first में हमें क्या पढ़ना है? elementary principle of phases, interference, polarization, fluorescence and electron microscope, transfusion, electron microscope, scanning electron and atomic force microscopy. तो चलिए देखते हैं, unit second में क्या पढ़ना है? theory and application of freeze drying, yux ray diffraction, radio autographs, methods of cell tissue culture. unit third में हमें पढ़ाई करनी है, chemical basis of fixation and cytokemical localization of proteins, lipids, glycosin, RNA, DNA, phosphates, iterase and oxidase. unit 4 में हमें पढ़ाई करना है, purification and fraction of nucleic acids, nucleic and hybridization, enzymatic application of DNA by PCR. guys, नीचे को suggested books दी हुई है, आप इसका screenshot ले लीजिए, जो best book लगे वो आप पाई कर लीजिए. तो guys, आज के इस वीडियो में बस इतना ही, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो please share करें, साथ साथ चैनल को subscribe करना ना भूले, thank you. आपको